Hello everyone, welcome back to Magnet Brains. मैं हूं स्वाति, आपकी इंग्लिश एजुकेटर, और यहाँ पे हैं हम class 7 honeycomb book NCERT की, मतलब एनसीईआरटी की जो honeycomb Book है उसके एमसीक्यू स्टार्ट करने वाले हैं। कौन सी क्लास के लिए? क्लास 7 के लिए। और यहाँ आपको दिख रहा है कि आपके सारे फेवरेट टीचर्स हैं जो क्लास 6 टू क्लास 8 को पढ़ाते हैं, और ये सारे टीचर्स अपने अपने सब्जेक्ट के वीडियोस बना चुके हैं। आपको बस पढ़ना है और बहुत अच्छे से मेहनत करनी है, और कोई डाउट होता है यू कैन ऑलवेज आस्क। अब हम क्या करने वाले हैं इस वीडियो में, we are going to start with the MCQs of जो एट्थ यूनिट की सब यूनिट है, पोम meadow surprises. मेडो क्या होता है? एक बहुत खुला सा एरिया जहाँ पे जो है घास उग रही है, मतलब जहाँ पे लहरा रही है घास और आप बहुत अच्छा फील करते हो, प्लेन एरिया जो होता है उसको मेडो कहते हैं। तो अब यहाँ पे हम अगेन हमारा जो पैटर्न है उसी को फॉलो करेंगे। पहले हम summary देखेंगे, उसके बाद हम एमसीक्यू स्टार्ट करेंगे। इस पोम का एक्सप्लेनेशन, क्वेश्चन आंसर सब कुछ आपको Magnet Brains की वेबसाइट पे मिल जाएगा, वो हम बहुत पहले कवर कर चुके हैं। Okay, so the poet desires to explore the habitats made by different animals that live in the meadows. ये जो पूरी पोम है इसमें जो पोएट हैं वो एक मेडो में घूम रहे हैं और वहाँ पे अलग-अलग तरीके के जो एनिमल्स हैं, इंसेक्ट्स हैं जो वहाँ पे रह रहे हैं, तो वो उनके हैबिटेट्स को देख रहे हैं। हैबिटेट मतलब होता है जहाँ कोई रहता है। जैसे कि अगर मैं बात करूँ किसी रैट की या रैबिट की, तो वो बरों में रहता है। स्नेक कहाँ पे रहेगा, या कोई अगर बर्ड है तो वो कहाँ रहेगी, बटरफ्लाई कहाँ रहेगी, तो ये जहाँ रहते हैं उनके उसको हैबिटेट कहते हैं। The meadow offers several surprises to the one who has an eager eye to look at the meadow. अगर आप एक मेडो से पास हो रहे हो तो ज़रूरी नहीं है कि आप चीज़ों पे ध्यान दो, लेकिन अगर जिस इंसान के अंदर वो क्यूरियोसिटी है, ईगर आई है, तो वो अगर ध्यान से देखे तो मेडो में इतने सारे सरप्राइजेस होते हैं। Walking on the soft velvety grass, the sound of the brook, a butterfly sipping nectar from the flowers, all such sights give immense pleasure. तो जब आप किसी एक मेडो से जा रहे हो, एक बाग से या कहीं से गुजर रहे हो, तो वहाँ की जो एकदम सॉफ्ट वेलवेटी ग्रास होती है, या नदी के जो कलकल आवाज़ होती है, नदी या फिर जो कोई ब्रुक है, कोई एक स्ट्रीम ऑफ वाटर है, उसकी आवाज़ जो होती है, एक बटरफ्लाई जो किसी फूल के ऊपर बैठ के उसका नेक्टर सिप कर रही है, ये सारे साइट्स जो हैं इमेंस प्लेजर देते हैं। These sights are no less than the nature's surprise gift. और ये जो साइट्स हैं इसको हमारी पोएट जो है नेचर का सरप्राइज गिफ्ट कह रही हैं। क्यों? क्योंकि ये सारी चीज़ें जो हैं देखने को हमें मिल रही हैं। Walking further on, one may find a rabbit hidden in the grass. अब हमारी पोएट बोल रही हैं अगर आप मेडो में आगे जाओ तो हो सकता है आपको एक छोटा सा रैबिट दिखे जो कि एक ग्रास के मतलब मेडो में वहाँ पे छुपा हुआ है। One may not be able to see it instantly, but soon it would hop in front of you because it would be scared. आपको अचानक से नहीं दिख जाएगा वो, लेकिन जैसे ही आप पास जाने लगोगे तो उसे डर लग जाएगा और वो हॉप करने लग जाएगा, जंप करने लग जाएगा। तब आप स्पॉट करोगे कि अरे यहाँ तो एक रैबिट भी था।
A dandelion that was golden a couple of days ago would also have bloomed. अब एक डेंडिलियन जो एक फ्लावर होता है, फ्लावर जैसा रहता है जिसमें मतलब जो जो होता है ना, डैश डैश जैसे इस तरीके से उसकी जो है पूरी थ्रेड्स होते हैं और अगर आप उसको ब्लो करते हो तो वो पूरा उड़ जाता है, उसको डेंडिलियन फ्लावर कहते हैं। तो जो थोड़े टाइम पहले गोल्डन था वो पूरा ब्लूम कर गया है। One could find several houses in the meadows. आप मेडोज में बहुत सारे घर देख सकते हो। There would be burrows in the ground, nest beneath the tall grasses, mounds for ants and so on. अब यहाँ पे हम किन घरों की बात कर रहे हैं, जैसे कि बरोज होंगे जहाँ रैबिट्स रहते हैं, नेस्ट होंगे वहाँ पे जो टॉल ग्रासेस के बीच में छोटे छोटे जो है लोग मतलब चिड़िया ने घोंसले बनाए हुए होंगे, या माउंट्स होंगे एंट्स जहाँ रहती हैं। For every person there would be some or the other surprise. हर किसी के लिए कुछ ना कुछ सरप्राइज एलिमेंट वहाँ पे होता ही है। Now this was the summary of Meadow Surprises. Basically इस पोम के थ्रू पोएट हमें ये बताना चाहते हैं कि किस तरीके से नेचर में बहुत सारे सरप्राइजेस भरे होते हैं। अगर आपके अंदर वो ईगल आई है, if you have the curiosity to feel this and find the happiness, then happiness is all around. अब हम स्टार्ट करने वाले हैं इसके MCQs. Who makes burrows? अब ये जो बरोज है ये कौन बनाता है? एंट्स बनाती है? नहीं। स्नेल्स या स्क्विरल्स? नहीं। द आंसर इज बरोज कौन बनाता है? रैबिट्स बनाते हैं। Next is where are the burrows? और ये बरोज हैं कहाँ पे? ग्राउंड में हैं, घरों में हैं, ट्रीज पे होते हैं या नन ऑफ दीज? कहाँ पे होगा बरो अगर है तो वो ऑब्वियसली ग्राउंड पे होगा। Next is you may see a butterfly rest upon a. अब बटरफ्लाई कहाँ पे? एक पहाड़ के ऊपर रेस्ट कर रही होगी या एक buttercup, buttercup is a flower, valley के ऊपर या all of the above. So the answer is buttercup. एक जो बटरफ्लाई होगी वो यूजुअली बटरकप के ऊपर जो है नेक्टर सिप कर रही होती है। What do you see, what do you not see immediately in the meadows? Meadows में जब आप जा रहे हो तो अचानक से आपको कुछ दिखता है, लेकिन इमीडिएटली नहीं दिखता, जब वो हॉप करता है तब दिखता है। क्या है वो चीज? The answer is a rabbit. Who hops and runs when it is scared? अब यहाँ पे भी क्वेश्चन है, कौन जंप करता है और रन करता है जब वो बहुत ज्यादा डर जाता है? Who is it? A rabbit. The drinking straws refer to butterflies. अब ये जो ड्रिंकिंग स्ट्रॉज हैं ये एक बटरफ्लाई की कौन सी चीज की बात कर रहे हैं? तो ये जो उनके जो स्टिंग होता है, स्टिंग जो होता है उसका, जिससे वो नेक्टर को सिप करते हैं, उसकी बात हो रही है ड्रिंकिंग स्ट्रॉज। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Name the poet of the poem Meadow Surprises. A very important question. Meadow Surprises के पोएट का नाम क्या है? The answer is Louis Brand Phillips. What is the answer? Louis Brand Phillips.
The butterfly feeds on, अब बटरफ्लाई किसके ऊपर नेक्टर सिप कर रही होती है? इंसेक्ट्स के ऊपर, लीव्स के ऊपर, नेक्टर या flowers? The answer is nectar. क्या खा रही होती है वो? नेक्टर खा रही होती है। The fuzzy head of a dandelion has turn to, अब फजी हेड क्यों कहा गया है? क्योंकि वो बहुत प्रॉपर स्मॉल स्मॉल थ्रेड्स होते हैं डेंडिलियन फ्लावर के। सो, जो फडी, फजी हेड है वो किस चीज़ में टर्न हो गया है? एरी पैराशूट्स में, कलरलेस में, डाइम में या all of above. So the answer is airy parachutes. वो छोटे छोटे एरी पैराशूट्स में कन्वर्ट हो गया है। Next is meadows listen by the, meadows listen by the, क्या सुनाई देता है उसमें हमको? ब्रूक की आवाज। क्या सुनाई देता है? एक छोटे से झरने की आवाज। द मेडोज वॉक वेरी, अब मेडोज किस तरीके से जो वॉक होती है उस पर कैसी होती है? सॉफ्टली, फोर्टे या slowly? The answer is slowly, एकदम स्लोली वॉक होती है। Who can feel the delight of the surprises that meadows offer? जो मेडोज जो है डिलाइट देता है, जो सरप्राइजेस देते हैं, ये कौन देख सकता है? हर कोई देख सकता है? नहीं। एक विजिटर? नहीं, ज़रूरी नहीं है हर विजिटर उतना क्यूरियस हो। An eager passer by with his eyes and ears wide open, एक ऐसा इंसान जो वहां से गुजर रहा है जिसकी आंखें और जिसके कान खुले हुए हैं। A person who takes photographs of it, एक पर्सन जो उसके फोटोज ले रहा है, द या एक hunter. So obviously what's the answer? An eager passer by with his eyes and ears wide open. एक ऐसा इंसान जो वहां से गुजर रहा है और उसकी ईगर आईज हैं, मतलब वो हर कुछ देखना चाहता है, सुनना चाहता है। Next is butterflies usually feed. Butterflies क्या लेती हैं? नेक्टर, इंसेक्ट्स, लीव्स या ऑल ऑफ द अबव। ये हम क्वेश्चन ऑलरेडी देख चुके हैं। Answer is nectar. The creatures which refer in this poem are, अब इस पोएम में हमने जिन क्रिएचर्स की बात की है वो कौन-कौन से हैं? बटरफ्लाई, रैबिट और एंट। हॉर्स तो नहीं है, क्रो भी नहीं है। The answer is first butterfly, rabbit और एंट। meadow surprises का मतलब क्या है? All the exciting things of the nature, the trees of various kinds, the creatures of various kinds. Meadow surprises का मतलब होता है all the exciting things of the nature. What would we explore? अगर हम जाते हैं तो हम क्या एक्सप्लोर करेंगे? मोन्स, मेडो हाउस, बरोज या ऑल ऑफ द अबव। हमें ये सब कुछ मिलेगा। So answer is all of the above. According to the poem meadow surprises are, meadow surprises क्या होते हैं? वंडर्स होते हैं, शॉक्स होते हैं, फ्लेयर्स होते हैं या टेरर्स होते हैं। अब ये सरप्राइज है, ये एक पॉजिटिव वर्ड है, तो obviously the answer is wonders, no shocks. Complete this line, a nest beneath tall dash. अब नेस्ट कहाँ पे है मेडो में? फ्लावर्स के बीच में, बटरफ्लाई के बीच में, बरोज के बीच में या ग्रासेस के बीच में? The answer is grasses.
If you listen calmly and look well to the meadows you may, अगर आप कामली देखोगे और मेडोज को ध्यान से देखोगे तो आपको क्या मिल सकता है? Feel the pleasant atmosphere, unfolds many secrets about plants और discover the surprises of the meadows. Answer क्या होगा? ए, बी या C? The answer is C, discover beautiful meadow surprises. Give the meaning of explore. Explore का मतलब क्या होता है? राइट, प्ले, सर्च या गॉड। बहुत सिंपल आंसर है सर्च करना। Butterflies unfold its drinking straws to. अब ये बटरफ्लाइज जो हैं अपने ड्रिंकिंग स्ट्रॉस जो उनके स्टिंग होते हैं उनको निकालते हैं, क्यों? Sip the nectar up, blow with the wind और sleep. Answer is A, sip the nectar up. One should explore the who, like who live in the meadows. So the dash, तो यहाँ you know, uh, इसका आंसर क्या हो जाएगा? So answer will be houses made by different creatures who live in the meadows. तो आप जब किसी भी मेडो से जा रहे हो तो आप बहुत ध्यान से देखते हुए जाओ, क्योंकि आप देखोगे तो आपको बहुत सारे meadow surprises मिलेंगे। Explore the meadow houses, the burrows in the ground, a nest beneath tall grasses, the ants' amazing mound. The poet wants to explore. जब यहाँ पे बात कर रहा है तो वो यहाँ पे क्या बात कर रहा है? अलग-अलग तरीके के हैबिटेट के बारे में बात कर रहा है। तो वो यहाँ पे किस चीज़ को एक्सप्लोर करना चाहता है? The habitats of the animals, hidden treasure, the web of branches या हिडन लाइफ। वो हैबिटेट को कर रहा है, the habitat of the animals. The mounds are amazing as one finds. अब ये जो माउंट्स होते हैं ये बहुत ज़्यादा अमेजिंग होते हैं, क्यों? क्योंकि एक किसी इंसान को क्या दिखता है उसमें? Wonderful houses, lots of treasure, storage room या conference room. Answer is wonderful houses inside them. Answer is wonderful houses inside them. Next is the rabbits make. Rabbits क्या बनाते हैं? माउंट्स बनाते हैं, बरोज बनाते हैं, केव्स बनाते हैं या shelter. Answer is okay, answer is burrows, not mounds. What is answer? Burrows. Next is, thank you. So basically we are done with all the questions here. And if you have any doubts, you can always write in the comment section. And for all these videos, you can visit our website magnetbrains.com, जहाँ पे आपको सिर्फ क्लास सेलेक्ट करनी है, ये आपको होम पेज पे मिल जाएगा। एंड एज पर क्लास आपका सब्जेक्ट होगा, टॉपिक होगा and your video will start. So that is it. Thank you once again. Do not forget to like, share and subscribe. Bye.